And the common factors of, common factor निकालने हैं। ये सेकंड क्वेश्चन बिल्कुल फर्स्ट क्वेश्चन जैसा ही है, बस वहाँ पे आपको दो नंबर दे रखे थे और यहाँ पे तीन नंबर दे रखे हैं। तो इन तीनों नंबरों के फैक्टर्स निकालेंगे पहले तो, और उसके बाद जो फैक्टर्स इन तीनों के अंदर होंगे वही हमारे कॉमन फैक्टर्स होंगे। तो शुरुआत करते हैं फर्स्ट पार्ट से। फोर, एट और ट्वेल्व, ये तीन नंबर दे रखे हैं। तो पहले हम फैक्टर्स ऑफ फोर निकालेंगे। तो फैक्टर्स ऑफ फोर, अब फैक्टर वो नंबर होते हैं जिनके टेबल में आपको एक गिवन नंबर दे रखा हो। जैसे ये फोर है, फोर किस किस के टेबल में आएगा? देखिए फोर फोर के टेबल में आएगा, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू के टेबल में आएगा, टू टू ज़ा फोर, और जो फोर है वो वन के टेबल में भी आएगा क्योंकि वन के टेबल में तो सब आते हैं, वन फोर ज़ार फोर। तो जिन जिन के टेबल में ये फोर आता है वो सभी इसके फैक्टर्स होंगे। हम छोटे से शुरू करेंगे। वन सबका फैक्टर होता है क्योंकि वन के टेबल में सब आते हैं। वन के बाद टू, टू के टेबल में फोर आता है तो टू फोर का फैक्टर है। थ्री के टेबल में नहीं आता, फिर ये फोर के टेबल में आता है। तो फोर के फैक्टर्स वन, टू और फोर हो गए हैं। अब निकालेंगे factors of eight. Factors of eight, eight किस किस के टेबल में आता है? वन के में तो ऑफ कोर्स आएगा ही आएगा, वन के में सब आते हैं। टू के टेबल में भी आता है एट, टू फोर ज़ार एट होता है। टू के बाद थ्री के टेबल में नहीं आता, ये फोर के टेबल में आता है, फोर टू ज़ार एट होता है, तो फोर के टेबल में आया। फाइव के में नहीं आता, सिक्स के में नहीं आता, सेवन के में नहीं आता, फिर ये एट के ही टेबल में आता है, एट वन ज़ार एट, तो एट इसका फैक्टर हुआ। वन और वो खुद नंबर, ये दो फैक्टर तो सबके होते हैं। तीसरा नंबर है यहाँ पे ट्वेल्व। अब ट्वेल्व के फैक्टर्स लिखते हैं तो फैक्टर्स ऑफ ट्वेल्व, वन के टेबल में ऑफ कोर्स आएगा ही ट्वेल्व, टू के टेबल में ट्वेल्व आता है, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व होता है, थ्री के टेबल में ट्वेल्व आता है, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व होता है, फोर के टेबल में ट्वेल्व आता है, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व होता है, फाइव के में नहीं आता, सिक्स के टेबल में ट्वेल्व आता है, सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व होता है, सेवन एट नाइन टेन इलेवन इनके टेबल में ट्वेल्व नहीं आता, इसके बाद ये ट्वेल्व के ही टेबल में आता है, ट्वेल्व वन ज़ार ट्वेल्व। तो ये सारे ट्वेल्व के फैक्टर्स हैं क्योंकि इन सबके टेबल में ट्वेल्व आता है। अब हमें कॉमन फैक्टर्स निकालने हैं। कॉमन फैक्टर्स वो फैक्टर्स होंगे जो इन तीनों के अंदर आ रहे होंगे। तो यहाँ मैं देख रहा हूँ कि वन तो है, वन सबका कॉमन फैक्टर होता है, तो वन एक कॉमन फैक्टर हुआ। इसके बाद मैं देख रहा हूं कि टू इन तीनों के अंदर है, तो टू भी एक कॉमन फैक्टर हुआ। और फिर मैं देख रहा हूं कि फोर भी इन तीनों के ही अंदर है, तो फोर भी एक कॉमन फैक्टर हो गया। इसका मतलब ये है कि ये जो तीनों नंबर दे रखे हैं ना, ये वन के टेबल में तो आते ही हैं, टू के में भी आएंगे और ये फोर के टेबल में भी आएंगे। ये हुआ कॉमन फैक्टर। अब इसका बी पार्ट करते हैं।
बी पार्ट के अंदर नंबर दे रखे हैं आपको फाइव, फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव। तो पहले फाइव के फैक्टर्स लिखते हैं। Factors of five, five one के टेबल में तो आएगा ही ऑफ कोर्स, वन के बाद टू थ्री फोर इनके टेबल में नहीं आता है, फिर ये फाइव के ही टेबल में आता है। ये एक प्राइम नंबर है इसलिए ये सिर्फ अपने टेबल में आएगा और वन के में आएगा। अब लिखते हैं फैक्टर्स ऑफ फिफ्टीन। फिफ्टीन वन के टेबल में आएगा ऑफ कोर्स, वन के टेबल में सब आते हैं, वन सबका फैक्टर होता है। टू के में नहीं आएगा, थ्री के में आता है, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन। फोर के में नहीं आता, फाइव के में आता है, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन। फाइव के बाद ये six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen किसी के टेबल में नहीं आता है, फिर ये फिफ्टीन के टेबल में ही आता है, फिफ्टीन वन ज़ार फिफ्टीन। ये चार इसके फैक्टर्स हो गए हैं। अब लिखते हैं फैक्टर्स ऑफ ट्वेंटी फाइव, तो वन तो होगा ही होगा, टू के टेबल में ये नहीं आता, थ्री के में नहीं आता, फोर के में नहीं आता, फाइव के में आता है। फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव होता है और फाइव के बाद ये किसी भी टेबल में नहीं आता है, फाइव के बाद ये डायरेक्ट ट्वेंटी फाइव के ही टेबल में ट्वेंटी फाइव आता है, तो ये ट्वेंटी फाइव हुआ। ये इसके तीन फैक्टर्स हो गए। अब हमें निकालना है कॉमन फैक्टर, ऐसा जो कि इन तीनों में है, तो इसमें कॉमन फैक्टर्स हो जाएंगे, कॉमन फैक्टर्स ऑफ फाइव, फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव ये हो रहे हैं वन, वन सबका कॉमन फैक्टर हमेशा ही होता है। वन से अलग इसमें मुझे फाइव दिख रहा है, इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, तीनों में फाइव है ना, तो फाइव तीनों का कॉमन फैक्टर हो गया। इन दो से अलग और कुछ भी नहीं है जो तीनों के अंदर आ रहा हो, तो ये इसके कॉमन फैक्टर्स हो गए हैं। दो ही पार्ट थे, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।